रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिस्कस करने जा रही हैं ट्रैकिया। हमने रिस्पायरेटरी ट्रैक को स्टार्ट किया था फ्रॉम the very beginning. हमने माउथ डिस्कस किया, फिर हमने नोज़ जो कि एंट्री पॉइंट है एयर वे की, रिस्पायरेटरी ट्रैक और एयरवे दोनों की। फिर हम उससे आगे फेरिंग्स डिस्कस किया जो कि पोस्टीरियरली प्रेजेंट है from the nose and the mouth. फिर उसके नीचे जो है लेरिंग्स हमने डिस्कस किया और आज लेरिंग्स से नीचे वाला जो स्ट्रक्चर है that is the trachea. तो हम ट्रैकिया को डिस्कस करने जा रही हैं, उसकी एनाटॉमी और उसकी इम्पोर्टेंस। ट्रैकिया को हम कॉमनली वाइंड विंड पाइप कहते हैं क्योंकि this is the only specialized for the air passage. तो एयर इससे पास आउट होते हैं एंड इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन दोनों के दौरान, तो इसीलिए हम इसको वेंट पाइप कहते हैं। मिड लाइन स्ट्रक्चर है, यानी बॉडी की मिड लाइन पर ये मौजूद होते हैं। जब एयर इससे पास आउट होते हैं एंड टू the lungs, तो ट्रेकिया उसको डिफरेंट तरीक़ों से अपने फंक्शन उसमें रोल उसमें प्ले करते हैं। न सिर्फ उसको पैसेज प्रोवाइड करते हैं बल्कि आल्सो मॉइस्चराइजेशन और हीट जो है दोनों भी प्रोवाइड करते हैं। क्योंकि अगर हम कोल्ड एयर हमारे लंग्स में चले जाते हैं या जो रिस्पायरेटरी ट्रैक है उससे पास आउट होते हैं तो उससे वो इरिटेट होते हैं एंड स्टार्ट कफिंग। तो इससे बचने के लिए उसको मॉइस्चराइज रखा जाता है क्योंकि ट्रेकिया का जो इनर मेम्ब्रेन है म्यूकस, वो कंटिन्यूसली म्यूकस को सिक्रेट करते हैं and it provide that mucus provide the moisturization. और इसके अलावा उसको हॉट भी रखते हैं कि उनकी कोल्ड एयर जो है that irritate the airway. इसके अलावा it provide the protection to the respiratory surface from the external particle. अगर एक्सटर्नल पार्टिकल एयर में के थ्रू अंदर चले जाते हैं एंड टू the trachea, तो इससे ट्रेकिया इरिटेट होकर कफिंग स्टार्ट कर लेते हैं and try to eradicate that substance out of the respiratory tract. तो एक तरह से प्रोटेक्शन हो गई कि ये लंग्स को उसी एक्सटर्नल पार्टिकल से, चाहे वो डस्ट पार्टिकल हो चाहे वो मैं कोई और टॉक्सिक मटेरियल हो, तो उसको लंग्स तक नहीं पहुंचने देते।
अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो लेरिंग्स की नीचे से कि लोअर एज से ये स्टार्ट हो जाते हैं और जिस पॉइंट पे ये ट्रेकिया ख़त्म होते हैं it is अब काइंड ऑफ बाइफर्केशन कि वहाँ पर ट्रेकिया दो हिस्सों में डिवाइड होते हैं, जो कि हर एक हिस्सा जिसको हम ब्रोंकाई कहते हैं, right bronchus and left bronchus, जो कि रिस्पेक्टिव लंग्स की तरफ चले जाते हैं। तो जिस पॉइंट पे ये स्टार्ट होते हैं that correspond to the cervical vertebra number six, जो सेकंड लास्ट सर्वाइकल वर्टिब्रा है जो कि end point of the larynx है, वहीं से uh, जो है ये स्टार्ट हो जाते हैं सी सिक्स से, and that is the lower edge of the cricoid cartilage. वहाँ पर क्रिकॉइड कार्टिलेज का लोअर एज भी है और सर्वाइकल वर्टिब्रा भी है। तो ये end point of the larynx भी है और starting point of the trachea भी है। और कैराइना पर आ, ये क्या हो जाते हैं, बाइफर्केट हो जाते हैं, दो हिस्सों में ये डिवाइड हो जाते हैं, जिसको हम ब्रोंकस कहते हैं। And that bifurcation corresponds to the thoracic vertebra number four, T four के लेवल पर ये कैराइना वाक़ है। या अगर हम स्टर्नम स्टर्नल बोन की बात करें तो स्टर्नल बोन पे जो एंगल ऑफ the Lewis है, जो बॉडी और upper part of the sternum के दरमियान जो एंगल बनते हैं, स्टर्नल एंगल या एंगल ऑफ the Lewis जिसे हम कहते हैं, तो उसी पॉइंट पे इंटीरियरली और पोस्टीरियरली टी फोर के लेवल पर ये दो हिस्सों में डिवाइड होते हैं। इसी तरह suppose this is the trachea, तो जिस पॉइंट पे ये डिवाइड होते हैं दो हिस्सों में, that is called carina, ठीक है। और ये कैराइना किस लेवल पे है, टी फोर पोस्टीरियरली और anteriorly at the angle of the Lewis. At carinal bifurcation it divide into the principal bronchi, या इसको हम मेन ब्रोंकाई भी कहते हैं, प्राइमरी ब्रोंकाई भी कहते हैं या प्रिंसिपल ब्रोंकाई भी कहते हैं, left bronchus and right bronchus. Usually इसका जो लेंथ है एडल्ट में that is 15 centimetre long, लेकिन ये अगेन वेरी करते हैं विद the age. Mail में ये ज़्यादा लेंथ तो इसकी होती है और फीमेल में रिलेटिवली कम होते हैं। और इसका diameter most of the people में that is one to one point five centimetre. जो जिस आदमी का इंडेक्स फिंगर का जितना डायमीटर होता है तो उसी रफली उसी डायमीटर के बराबर ये होते हैं, not accurately but रफली हम उसके बराबर उसको कंसिडर कर सकते हैं।
आ, ये देखें ट्रेकिया है ये। This is the lower edge of the cricoid cartilage ठीक है। यहाँ सी सिक्स है, इससे ये स्टार्ट हो जाते हैं और थोरेसिक वर्टिब्रा नंबर फोर या बाज़ लोगों में अगर वो लाइंग पोजीशन में पड़ा हुआ है विद एक्सटेंडेड नेक तो ये थोरेसिक वर्टिब्रा फाइव तक भी जा सकते हैं। लेकिन यूजुअली अगर हम एनाटॉमिकल पोजीशन में बा, की बात कर ले तो उसमें ये टी फोर पर ख़त्म हो जाते हैं। तो this is the length it is about fifteen centimetre and this point is called carina. This is the carina at which the trachea bifurcate into the two uh, bronchus, the left bronchus and the right bronchus, जिसको हम प्राइमरी या प्रिंसिपल ब्रोंकस भी कहते हैं। अब इस 15 सेंटीमीटर ट्रेकिया में हमारे पास सी शेप कार्टिलेज होते हैं। सी शेप कार्टिलेज का मतलब यह है कि एंटीरियर से पोस्टीरियर की तरफ ये जाती है, लेकिन पोस्टीरियर साइड पे ये एक दूसरे के साथ कनेक्ट नहीं होते। फॉर एग्जांपल ये एंटीरियर यहाँ से स्टार्ट होकर इसी तरह आते हैं, पोस्टीरियरली एक दूसरे के साथ ये कनेक्टेड नहीं है, इसलिए हम इसको सी शेप कार्टिलेज कहते हैं। तो 15 सेंटीमीटर में तकरीबन 20 सी शेप कार्टिलेज होते हैं और ये कार्टिलेज एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है थ्रू फाइब्रो इलास्टिक टिश्यू, लेकिन एंटीरियरली not posteriorly. Posteriorly एक दूसरे के साथ कनेक्टेड नहीं है। तो पोस्टीरियरली हमारे पास क्या है, ट्रेकियलिस मसल्स है और एंटीरियरली ये कार्टिलेजेस है जो कि एक दूसरे के साथ फाइब्रोइलास्टिक टिश्यू के थ्रू कनेक्टेड है। और जो इनर लेयर की अगर हम बात करें, फॉर एग्जांपल this is, मैं एक क्रॉस सेक्शन लेता हूँ इसका, तो आउटर तो हमारे पास इंटीरियरली कार्टिलेज हो गया और पोस्टीरियरली मसल हो गया, लेकिन जो इसका इनर मेम्ब्रेन है तो this is the mucous membrane and continuously it secrete the mucus, जो कि एयर को वार्म करते हैं, सॉरी एयर को मॉइस्ट करते हैं। And this layer is composed of hair like projection which is called cilia. अगर हम इसके रिलेशंस की बात करें तो ट्रेकिया जो है वो दो रीजन में एग्जिस्ट करते हैं। जिस तरह हमने स्टार्ट में बता दिया कि it start with the cervical vertebra number six to the thoracic vertebra number four, तो यहाँ से हमें वाज़ेह हो जाते हैं कि इसका एक हिस्सा सर्वाइकल रीजन में है और दूसरा हिस्सा थोरेसिक रीजन में है। तो सर्वाइकल रीजन या नेक रीजन में जो हिस्सा है वहाँ पर कौन-कौन से स्ट्रक्चर इसकी सराउंडिंग में मौजूद होते हैं।
तो इंटीरियर साइड पे थायराइड एस्थमस आ जाते हैं, जिस पॉइंट पे दो थायराइड कार्टिलेजेस के जो जंक्शन पॉइंट है तो वो थायराइड एस्थमस प्रेजेंट होते हैं over the second and fourth C shape ring of the trachea. इससे फिर इंटीरियर की तरफ अगर हम चले जाते हैं तो फेशिया है और बाहर जो है स्किन है। इसके अलावा दो टू टाइप ऑफ मसल्स भी यहाँ पर वाक़ हैं। One is the sternothyroid and the second one is the sternohyoid, जो कि uh, हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था कि the sternothyroid muscles connect the sternum with the thyroid cartilage and the sternohyoid connect the sternum, uh, the hyoid bone with the sternum. इसके अलावा इंटीरियर जुगुलर वेन कम्युनिकेशंस कि जो small tributaries of the jugular vein है वो आपस में जो कम्युनिकेशन उसके बनते हैं तो वो भी at the anterior of the trachea बनते हैं। और superior thyroid artery and thyroidea ima artery, superior thyroid artery जो कि हमने लैरिंग्स में डिस्कस किया था कि उसको two type of artery supply करते हैं, एक सुपीरियर और एक इंफीरियर थायराइड। तो ये सुपीरियर भी यहाँ से पास आउट होते हैं। थायराइड या इमा आर्टरी ये बहुत कम लोगों में, तकरीबन ten percent of the population में ये एग्जिस्ट करते हैं, हर एक बंदे में ये नहीं होती। और ये basically the arch of aorta या ब्रेकियोसेफेलिक आर्टरी जो है उससे एराइज होते हैं, लेकिन हर एक शख्स में ये प्रेजेंट नहीं होता, only in the ten percent of the population. यहाँ पर आप लोग इस इमेज में देख सकते हैं कि ये आर्च ऑफ एओर्टा से एराइज हो चुके हैं, लेकिन यूजुअली ये नहीं होता। अब अगर हम पोस्टीरियर अब साइड ऑफ the trachea देख ले तो वहाँ पर एसोफेगस मौजूद है एंड रिकरेंट लेरेंजल नर्व, और लेटरल साइड पे lateral lobe of the thyroid, right lateral पे right lobe of the thyroid, left lateral पे left lobe of the thyroid gland and carotid sheath. Carotid sheath this is a common word, a combination word जिसमें मुख्तलिफ स्ट्रक्चर जो है आपस में कंबाइन होकर एक शीट लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसको हम कैरोटिड शीट कहते हैं। तो वो जो स्ट्रक्चर है उसमें internal jugular vein, common carotid artery and vagus nerve, ये तीन जो है यहाँ पर इसमें मौजूद प्रेजेंट होते हैं। वेन है एक इंटरनल जुगुलर, एक आर्टरी है और एक नर्व है।
यहाँ पर आप लोग इस डायग्राम में देख सकते हैं कि दिस इज़ द ट्रैकिया, ठीक हो गया। तो इंटीरियर साइड पे भी देख ले और पोस्टीरियर साइड पे भी देख सकते हैं कि यहाँ पर कौन कौन से स्ट्रक्चर जो है वो मौजूद है। This is fascia, recurrent laryngeal nerve and oesophagus. This is the posterior side, ठीक हो गया। ये ये पोस्टीरियर साइड है और इंटीरियर साइड पे हमारे पास आ, ये मसल्स हैं, ठीक हो गया। एक्सटर्नल जुगुलर वेन है और ये बाकी स्ट्रक्चर जो है वो भी कैरोटिड शीट को आप लोग देख ले, ये कैरोटिड शीट है, इसमें वेन, आर्टरी और नर्व तीनों मौजूद है। Internal jugular vein, vagus nerve और कैरोटिड आर्टरी जो है, कॉमन कैरोटिड आर्टरी वो मौजूद है। अब उसके नीचे वाली हिस्सा जो कि थोरेक्स में वाक़ है उसकी तरफ आते हैं कि वहाँ पर कौन कौन से स्ट्रक्चर इसकी सराउंडिंग में मौजूद है। तो इंटीरियर साइड पे जो कॉर्डेड है, मतलब ऊपर से नीचे की तरफ जो स्ट्रक्चर है that is inferior thyroid vein, brachiocephalic artery, left common carotid artery and aortic arch, ये वाक़या है। इसके अलावा sternothyroid origin and thymus remnant, जो origin origination point of the sternothyroid muscle है वो भी यहाँ पर वाक़ है, और थाइमस रेमनेंट, क्योंकि थाइमस जो है वो बच्चों में प्रेजेंट होता है और जैसी एज बढ़ते जाते हैं तो वो वहाँ पर फैट टिश्यू की एकोमुलेशन हो जाती है and the thymus gland finally then convert into the fats. तो उसके जो uh, uh, बाकी जो कुछ बाकी रह जाते हैं रेमनेंट, तो वो भी यहाँ पर इंटीरियर टू द तायरा जो ट्रैकिया है वो प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा पल्मोनरी आर्टरी बाइफर्केशन वो भी यहाँ पर प्रेजेंट है बिहाइंड द यानी सबसे नीचे हिस्से में जो है जहाँ पर ट्रेकिया बाइफर्केट होते हैं तो उस बाइफर्केशन की बिहाइंड जो है पल्मोनरी आर्टरी की जो बाइफर्केशन है वो प्रेजेंट है, क्योंकि पल्मोनरी आर्टरी दो हिस्सों में डिवाइड होती है, right pulmonary artery and left pulmonary artery, जो कि लंग्स को फिर जाती है from the heart. Posteriorly again वही स्ट्रक्चर है, oesophagus and recurrent laryngeal nerve, और राइट लेटरल साइड पे प्लूरा है, लंग्स का pleura, azygos vein and right vagus nerve branch, और लेफ्ट साइड पे again pleura, left common carotid artery, left subclavian artery, aortic arch और लेफ्ट वेगस नर्व मौजूद है। यहाँ पर आप लोग जो है उसको देख सकते हैं। दिस इज़ द ट्रैकिया, ठीक है। तो लेट लेटरल साइड पे दिस एजाइगस वेन और right vagus nerve right side पे, और लेफ्ट साइड पे अगर आप देख ले तो left vagus एओर्टिक आर्च, ठीक है, ये मौजूद होते हैं। इंटीरियर साइड पे अगर हम देख लें तो रेमनेंट ऑफ the thymus है, ठीक हो गया, और सुपीरियर वेना केवा भी है, और पोस्टीरियर साइड पे एसोफेगस जो है और रिकरेंट लेरिंजियल नर्व यहाँ पर तो नहीं दिया गया है, लेकिन वो भी मौजूद होते हैं। अब सप्लाई क्या कौन से आर्टरी करते हैं, तो इंफीरियर थायराइड आर्टरी जो कि lower part of the larynx को भी सप्लाई करते हैं और यहाँ पर ट्रैकिया को भी सप्लाई करते हैं। एंड वेनस ड्रेनेज जो है वो इंफीरियर थायराइड वेन से होते हैं। नर्व सप्लाई जो है वो recurrent laryngeal nerve branch of the vagus जो कि lower part of the larynx को भी सप्लाई करते हैं बिलो the epiglottis. और जो सिंपैथेटिक नर्व सप्लाई है that is from the spinal cord जो कि मिडल सर्वाइकल गैंग्लिया से एराइज होते हैं। अब इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, ट्रैकिया हम क्यों पढ़ते हैं Anesthesia में, तो ट्रेकियास्टोमी, वो मैंने आप लोगों को जो असाइनमेंट दिया था तो वो ट्रेकियास्टोमी हम ट्रैकिया के अंदर स्टोमा बनाते हैं, एक होल बनाते हैं, तो वो आप लोगों के असाइनमेंट भी है, वो आप लोग कर लें। और उसमें परक्यूटेनियस और सर्जिकल दो टाइप्स होते हैं। एक सर्जिकल ट्रेकियास्टोमी जो कि लोअर पार्ट पे होते हैं, बिहाइंड the sternal जो स्टर्नल नॉच है वहीं पर होते हैं, और एक परक्यूटेनियस जो कि ऊपर होते हैं, तो वो उसके डिफ्रेंशिएशन भी कर लें। और दूसरा एंडोट्रेकियल ट्यूब प्लेसमेंट, जो हम एंडोट्रेकियल ट्यूब इंसर्ट करते हैं वो उसकी प्लेसमेंट का क्या कहाँ पर आ, हम प्लेस करेंगे। तो याद रखें, for example this is the trachea, ये हो गया आपका कैराइना। तो हमेशा एंडोट्रेकियल ट्यूब जो है वो आप कैराइना से ऊपर जो है फिक्स करेंगे, यानी two two to three centimetre above the carina, ताकि वो कैराइना को टच ना करें। क्योंकि कैराइना को टच करने का मकसद ये है कि उनके वहाँ पर नर्व की छोटे छोटे रूट्स हैं, सिंपैथेटिक की भी और वेगस नर्व की भी, तो अगर वो स्टिमुलेट हो जाते हैं तो that will affect the haemodynamic of the patient. अगर वेगस नर्व स्टिमुलेट हो गया तो इससे क्या होगा, ब्रेडिकार्डिया होगा, और साथ ही आ, उससे जो ब्रोंकियल मसल्स हैं वो कंस्ट्रक्ट हो जाएंगे, ट्रैकिया कंस्ट्रक्ट हो जाएंगे, ब्रोंकियल मसल कंस्ट्रक्ट हो जाएंगे। तो न सिर्फ पेशेंट को ब्रोंकोस्पाज्म होगा बल्कि ब्रेडिकार्डिया भी हो जाएगा। अगर उन्होंने सिंपैथेटिक गैंग्लियन को स्टिमुलेट किया तो इससे हार्ट रेट भी बढ़ेंगी, ब्लड प्रेशर भी बने बढ़ेंगी, ट्रेकिया तो डायलेट होगा, ब्रोंकाई डायलेट होगा, लेकिन दूसरी तरफ पेशेंट के ऊपर एडवर्स इफेक्ट भी होंगे। तो फिक्सिंग ऑफ the tube जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्लिनिकली।
और एक और फंक्शन इसका ये है इम्पोर्टेंस की one lung ventilation. One lung ventilation किस तरह होते हैं? अगर आपने ट्यूब को बहुत ज़्यादा इंसर्ट किया तो एक तो वो कैराइना को टच करके वही ब्रोंकोस्पाज्म, टेकिकार्डिया, ब्रेडिकार्डिया वगैरह जो है वो हो जाएगी। दूसरा ये कि राइट लंग जो है वो ज़्यादा वर्टिकल है as compare to the left, जो उसकी ब्रोंकाई है लंग्स की जो उसको सप्लाई करते हैं। तो आपका जो ट्यूब है वो आसानी के साथ राइट लंग की तरफ चले जा सकते हैं, राइट ब्रोंकस में। तो फिर वेंटिलेशन होगी in the one lung, one lung ventilate होगा, दूसरा लंग जो है वो वेंटिलेट नहीं होगा, तो उसकी कोलैप्स के चांसेस ज़्यादा हैं। तो ट्यूब की placement that is more important. एक तो इससे हेमोडायनामिक चेंजेस नहीं आएंगी, ब्रीथिंग भी ठीक होगा और वेंटिलेशन बायलेटरल वेंटिलेशन होगी, वन लंग वेंटिलेशन नहीं होगी। तो ये इंपॉर्टेंस है ट्रैकिया की कि आपको ट्रैकिया का एनाटॉमी का पता हो तो इसकी थ्रू फिर आप ट्यूब की प्लेसमेंट जो है वो आसानी के साथ कर सकते हैं। So that is about today lecture. अगर इसमें कोई क्वेश्चन हो तो फिर आप लोग मुझसे पूछे। Thank you very much.